काहा जाता है कि भारत जो है वो गॉशायमे बसता है कि गॉशायमे आपको सकुश्सकूरती तो सबसे में लोग तुकी पहले लोग घंळकर तलाब और प्वक्मए पेर निर्भर रहते हैं तो यह देखिए यह गाउं के साफार का तलाब है और यह ग्रामसभा का तलाब है जो यह वह सरकार होती है तो सरकार को इसके मालिक है और इस तलाब में देखिए अब यह पच्छिया उड़ रही है जो मैंने फुर्ट को है लेकिन अब इस वक्त वतावरण से पच्छे ही गाइब हो गई है और वह दिखती रही है ना कहीं आपको बहुत ही कम दिखाई देती है पहले जो है तमाम शिर्याय जो है वह आती थी पानी बैटती थी यहां पानी पीती थी लेकिन इस वक्त जो है वह सब गाइब हो चुकी है उसका एक जिस निकलती है उससे काफी परवाव पड़ा जिससे वह विलूप्त होने लगी तो यह देखिए यह तलाब जो है अब इस वक्त जो है यह बहुत ही परदुश्यत हो चुका है अगर परदुश्यत नहीं रहता तो लोग इसमें आते हैं अपने जानवर को लाते हैं जानव इसमें नहाते भी नहीं है तो इस तरह यह सारे तलाब जादा तर जो है वो परदुश्यत हो चुके हैं जिस वजह से यहाँ पर आपको ना आदवी ना जानवर कोई दिख नहीं रहा है और यह तलाब काफी बड़ा है और लेकिन चुकी यह तलाब कई तलाबों से हैं यह देखिए यह गाँं के साइट में यह तलाब है और पहले तलाब हर गाँं ही में रेते थे।जोंकि लोगों कई जरूइां ती लोगों को उसकी जरूरत थी पानी की तो तलाब सही पानी लेते थे लेकिन इस तरह से अब लोग तलाब का य्यूजЗ होना खत्म हो ये मचली पानने के लिए ये तलाब बना हुआ है और इसका पानी काफी शुद्ध है सही है लोग इसमें नहाते भी हैं लेकिन इस वख थंडी का मौसम आ चुका है तो लोग इसमें नहा नहीं रहे हैं और इसमें मचली पली हुई है और ये देखें ये पूरा जो है साइट स से जो है घьराबंदी है मिट्टी की और बगल में भी एक छोटा तलाब इसी का बना हुआ है च्ञुक्री जब इसमें गंदा पानी हो जाता है तो उस नहीं में है शिफ्ट कर दिया चाता है पानी को नए पानी भर जाता है जिससे मस्लियों को अक्सिजन वगरा वो प्रॉपर तरीके से मिलती रहती है तो यह था हमारे गाउं के तलाब जो है जो मैंने दिखाया भी बहुत से तलाब इस गाउ में हैं सबको मैं एक्स्प्लोर नहीं कर सकता